आप लोग यह जो कुत्ता देख रहे हैं, इसका किसी ने पाउं तोड़ दिया है, इसके पाउं में पता नहीं किसी ने डंडा मार दिया, तो इसका पाउं टूट गया है, तीन-चर दिन से, तो मैं इसको आज डॉक्टर के लेके जा रहा हूँ, देखते हैं हमाँ क्या होता ह इसका प्लास्टर शड़ेगा, या क्या इसका कोई solution होगा, क्योंकि यह ठीक से बैट नहीं पा रहा है, और इसको दर्द बहुत जादा है, तो मैं इसको गाली में लेके जा रहा हूँ, काफी दिन से मैं सोधर था, फ्री हो जाऊं तो इसको दिखाऊंगा, आज मैं थीक है? आण ठीक हो जाएगा, थीक है? आज ठीक है, पाउंड ठीक करवा के छोड़ूआ ते रहा है, वो पाउंड पे डंडा मार दिया है इसके किसी ने, हुद बुरी तरह किसे, हाँ अब इसे लेकर जा रहे हैं, डॉक्टर डैन के पास, यार, डॉक्टर साब का क्लेनिक बंद है, क्लेनिक बंद होने की वज़े से ये खुश हो रहा है, कि साला इंग जक्सन नहीं लगेगा, पट्टी नहीं बंदेगी पाउंग में, एक्स रे, पास, कोई बात नहीं, एक्स रे करा ले बिटा, प्यार से, ठीक हो जाएगा, ये इसका पाउं तोड़ दिया किसीने, ये वदा पाउं उसका टूड़ गिया है, तो अभी एक्सरे किया जा रहा है, लाव जी बेठावे, तोटी हुई है बादी, अब जो है, इसको बेहोस किया जाएगा, बेहोस करके इसकी फिर हड्डी को ट्रीट किया जाएगा, इस ट्रेट वग होने की वज़ा से क्या है कि, जो प्लास्टर है, अगर ये मेरा पर्सनल टेकिंग केर में होता तो बैटर होता, लेकिन फिलहाल एक, एक कह सकता हूँ कि नॉर्मल वाला पलस्तर, जिसमें की, ये उसे उखाड़े भी न, वरना असली पलस्तर तो टोड़ देगा, ये इस हड्डी को सीधा किया जाएगा, अभी, क्यों जाकी, नो बाइट, वहीं पर रही हो, मैं तरह ध्यान रखोंगे, इतना भी रख सकता हूँ, तो भाई जी जाकी का पलस्तर हो चुका है, लेकिन जाकी फिर भी तंग कर रहा है हमें, मांजबात कू, चिल ला रहा है, चिल ला रहा है, इंजेक्शन लगा हूँ है, इसको बहोशी का, ठीक है, बाकि आज का जो है यही था, जैसे भी ता बड़ी महनत से इसको, कोशिश किये, अपनी तरफ से बैस्ट दिया है, देखते हैं, जैकि कितने दिन अपने आपको सही ही रख पाएगा, अभी तो बहोशी में है, थोड़ा था, देखते हैं, फिलास्तर किया हुआ है, खोल लेगा वैसे तो क्योंकि इस ट्रेटों के जंगली कुटता है, मिलनी पाएगा जल्दी से, अभी बेचैन हो रहा है, बागी भाई, इसका भगवान मालिक, चलते हैं, आज के लिए इतना ही,